Class टेंथ एक्सरसाइज 14.1 का क्वेश्चन 5 क्या है? In a retail market fruit vendors were selling mangoes kept in packing boxes. किसी रिटेल मार्केट के अंदर फ्रूट वेंडर्स मैंगोज को बॉक्सेज के अंदर पैक करके सेल कर रहे हैं। These boxes contain varying number of mangoes. हर एक बॉक्स के अंदर अलग अलग अमाउंट ऑफ मैंगोज प्रेजेंट है। The following was the distribution of the mangoes according to the number of boxes. Boxes के बेस पे नंबर ऑफ मैंगोज की टेबल यहाँ पे बना के दी गई है। Find the mean number of mangoes kept in the packing boxes. Packing boxes के अंदर जो मैंगोज रखे गए हैं उस डेटा का मीन आपको फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे जो भी हमें डेटा दे रखा है इनको हमने कॉलम की फॉर्म में लिख लिया है। अब उसके बाद देखना है हमारा जो डेटा है इस क्वेश्चन के अंदर वो कॉन्टिन्यूअस डेटा नहीं दे रखा। कॉन्टिन्यूअस डेटा को कैसे चेक करेंगे? यहाँ पे देखो ये हमारी लोअर वैल्यू होती है इंटरवल की और ये होती है अपर वैल्यू, और दूसरे इंटरवल में ये लोअर वैल्यू ये अपर वैल्यू। तो क्या होता है, जो फर्स्ट इंटरवल होता है उसकी अपर वैल्यू और दूसरे की लोअर वैल्यू मैच होनी चाहिए, बट यहाँ पे मैच नहीं हो रही है, तो ये डेटा हमारा कॉन्टिन्यूअस डेटा नहीं है। यहाँ पे अपर वैल्यू 52 है, यहाँ पे लोअर वैल्यू 53 है, तो डिफरेंस कितने का है यहाँ पे 1 का। अब इस डेटा को कॉन्टिन्यूअस कैसे बनाया जाएगा वो देखो। यहाँ पे दोबारा से एक कॉलम बनाएंगे हम कॉन्टिन्यूअस डेटा के लिए, उसमें लिखेंगे नंबर ऑफ मैंगोज। अब यहां पे डिफरेंस क्या है अपर क्लास और लोअर क्लास में, 1 का डिफरेंस है, 1 का हाफ कर लो, कितना हो गया, 1 का हाफ करेंगे 1/2 किसके इक्वल हो गया 0.5 के। इसको क्या करेंगे हम, यहां पे लोअर वैल्यू में से सब्ट्रैक्ट करेंगे, अपर वैल्यू में ऐड कर देंगे। 50 में से 0.5 को सब्ट्रैक्ट किया तो क्या हो गया 49.5, और 52 में ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा 52.5। फिर यहां पे 53 में से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आ जाएगा 52.5, और 55 में ऐड करेंगे तो 55.5। सिमिलरली 56 में से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो 55.5 और यहां पे आ जाएगा 58.5। फिर नेक्स्ट टर्म 58.5, 61 में ऐड करेंगे तो 61.5, यहां पे 61.5 और 64.5। अब हमारा डेटा जो है वो कॉन्टिन्यूअस बन गया है। यहां पे देखो जो अपर क्लास है और सेकंड इंटरवल की लोअर क्लास बिल्कुल सेम है, तो ये डेटा हमारा क्या होगा continuous data. Number of boxes हमारी क्या होगी फ्रीक्वेंसी, जिसको हम एफ आई से डिनोट कर लेते हैं। अब हमें क्या निकालना है एक्स आई। एक्स आई क्या होगा इंटरवल में lower value plus upper value divide by 2, lower value plus upper value divide by 2। 49.5 और 52.5 को ऐड करके 2 से डिवाइड करेंगे, इसके बीच की वैल्यू क्या आ गई 51। यहां पे इसके बीच की वैल्यू क्या आ जाएगी 54, यहां पे हमारे पास क्या आ जाएगी 57, फिर आ जाएगी 60 और फिर हमारे पास क्या आ जाएगी 63। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे डायरेक्ट मेथड यूज करना है, तो डायरेक्ट मेथड का फॉर्मूला लिखेंगे। डायरेक्ट मेथड क्या कहता है, क्या फॉर्मूला होता है, वो राइट डाउन करेंगे। X bar mean is equal to sigma X I F I divide by sigma F I. हमें न्यूमरेटर में क्या चाहिए, एक्स आई एफ आई की मल्टीप्लीकेशन का सम, डिनोमिनेटर में चाहिए फ्रीक्वेंसी का सम। फ्रीक्वेंसी का सम देख लेते हैं, sigma F I equal to, इन सभी का अगर हम सम देखेंगे तो ये जो सम आएगा हमारे पास 400 आ जाएगा। अब हमें क्या चाहिए यहाँ पे एक्स आई एफ आई की मल्टीप्लीकेशन, तो एक्स आई एफ आई की मल्टीप्लीकेशन करते हैं, क्या आएगी 15 की और यहाँ पे 51 की मल्टीप्लाई करेंगे तो 765 आएगी। फिर 54 की और 110 की अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूं तो मेरे पास आ जाएगी ये 5940। 57 की और 135 की मल्टीप्लीकेशन करता हूं तो ये आ जाएगी मेरे पास 7695। 60 की और 115 की मल्टीप्लीकेशन करता हूं तो ये आ जाएगी 6900 और 63 की और 25 की अगर मल्टीप्लीकेशन करें तो ये वैल्यू आ जाएगी मेरे पास 1575। अब इसका सम करना है तो हम क्या करेंगे, यहां पे sigma X I F I equal to, इन सभी का सम देख लेते हैं। हमारे पास ये क्या आ जाएगा, यहां पे 5 और 5 10 और 5 15, कैरी 1, 7 और 1 8 और 9 17 और 4 21 और 6 यहां पे आ जाएगा मेरे पास 7, फिर आ जाएगा मेरे पास 8 और ये आ जाएगा 22, double two eight seven five. Value put करते हैं, X bar equal to sigma X I F I की वैल्यू क्या है, double two eight seven five divide by sigma F I. F I की वैल्यू क्या है हमारी, सिग्मा एफ आई की 400, ये आ गई हमारी। अब यहां पे हम इसको डिवाइड करते हैं, 4 से डिवाइड कर लो, 100 आ गया, इसको 4 से डिवाइड करो, 4 5 जा 20, यहां पे 28 हो गया, 4 7 जा 28, 7 को 4 से करेंगे तो यहां पे आ जाएगा मेरा 1, 3 आ गया 35, फिर 4 8 जा 32 और 3 बच गया यहां पे, और पॉइंट क्या आ जाएगा हमारे पास यहां पे 7। मेरे पास वैल्यू क्या आ गई, X bar equal to 5718.7 divide by 100। 2 zeros हैं तो हमारा डेसिमल क्या हो जाएगा, 2 प्लेसेस शिफ्ट हो जाएगा यहां पे। तो एक्स बार मीन जो आ गया मेरे पास क्या आ गया 57.187। ये हो जाएगा हमारा mean number of mangoes in boxes. Channel को सब्सक्राइब करना आने वाली वीडियोज की नोटिफिकेशंस के लिए।